नमस्कार, मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Spice Magic में। आज हम बनाने वाले हैं moong dal की मसाले वाली पूरी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आधे कप मूंग की दाल को भिगो के रख दिया। आप ओवरनाइट के लिए भी सोक कर सकते हो या चार से पाँच घंटे सोक करके ले लो। इसके पानी अच्छे से साफ करके मैंने ले ली है और उसको एक जार में डाल देती हूँ। इसका अच्छे से हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे इसकी। इस तरह से सारे अच्छे से हम पहले दाल को साफ़ करके ले लेंगे और इस तरह जार में डाल के लहसुन मैंने पाँच से छः कली ली है, एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको अच्छे से साफ़ करके थोड़ा कट कर लिया है और दो हरी मिर्ची डाल दी है। फिर हम इसको ग्राइंड कर लेंगे और एक स्मूथ पेस्ट हमारा बनके तैयार हो जाएगा। देखिए, आप देख सकते हो बिल्कुल स्मूथ है पेस्ट। तो इस तरह से इसे मैं जार में ट्रांसफ़र करूँगी। अच्छे से मैं जार ये साफ़ करके ले लूँगी और इसको इसमें जो भी बचे हैं थोड़ा सा पानी से धो के साइड में रखेंगे। और इसमें बेसिक मसाले डालते हैं। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, थोड़ा सा Black paper पाउडर और हाँ वन फोर्थ में मैंने गरम मसाला यूज किया है। एक टीस्पून भर के मैंने नमक यूज किया है और आधे टी, टीस्पून जैसा मैंने Chili flakes, आपके इसके जगह पे मिर्ची भी यूज कर सकते हो और एक चम्मच मैंने White teel का यूज किया है और भर के मैंने धनिया डाली है। धनिया का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगेगा। आप डंठल ज़्यादा यूज ना करो, पत्ते पत्ते आप यूज करो। आ, इस तरह से मैंने चार कप आटा लूँगी। आप चाहो तो थोड़ा कम भी ले सकते हो। आप इसमें दो कप भी लोगे तब भी अच्छी बनेगी, तीन कप में भी अच्छी बनेगी। मैंने चार कप लिया है क्योंकि मुझे चार पांच लोगों के हिसाब से के हिसाब से बनाना था, इसलिए मैंने चार कप आटा लिया है। इसमें दो चम्मच में भर के oil डालूंगी। आप कोई भी कुकिंग oil इसमें यूज कर सकते हैं, घी भी यूज कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा बनता है। बस मस्टर्ड oil आप यूज़ ना करिएगा क्योंकि इसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर रहेगा। इस तरह से आटे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल की जो पूरियाँ, मसाले वाली पूरियाँ हैं वो भी नॉर्मल पूरी जैसे ही बनेगी। इसका भी डो बहुत सॉफ्ट नहीं करना है, थोड़ी हमें डो को थोड़ा टाइट ही रखना है जिससे कि पूरियाँ हमारी अच्छी करारी बन के तैयार हो। आप इस सब पूरियों को, आप मसाले वाली पूरियों को आप बच्चों को टिफ़िन में भी दोगे तो बहुत अच्छी लगेगी। कभी-कभी क्या होता है कि जल्दबाजी में सुबह-सुबह हमें समझ में नहीं आता है कि क्या नाश्ता बनाएं, तो आप ये दाल पीस के भी रख के और सुबह अच्छे से आटा लगा के आप फटाफट बना के दही के साथ भी सर्व करते हो, मसाला दही के साथ, तब भी ये खाने में बहुत अच्छी लगेगी। इस तरह से हम थोड़ा सा oil लगा के अच्छे से आटा को गूंद लिया है, देख सकते हैं आप। और ये आटा हमने जैसे पूड़ियाँ बनाने के लिए आटा गूंदते हैं उसी तरह से गूंद के रख लिया है, देख सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है और ना ही ज़्यादा कड़क है। तो इसको हम थोड़ा रेस्ट होने देंगे, पंद्रह से बीस दिन, बीस मिनट तक मैं इसको छोड़ देती हूँ। रेस्ट हो चुका है, देख सकते हैं आप। पंद्रह बीस मिनट के बाद मैंने इसको यूज़ किया है और इस तरह से हाथों में oil लगा के एक बार फिर से हम आटा को थोड़ा सा मसल लेंगे। इस तरह से जो भी एयर है वो निकल जाएगी और हमारी पूड़ियाँ अच्छे से बन के तैयार होंगी। तो देखिए इसको थोड़ा मसलने के बाद मैं इसके अच्छे से लोइयाँ बना लेती हूँ, जिस तरह से हम पूड़ियों की बनाते हैं। आप इस तरह से बच्चों के ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हो, टिफ़िन भी दे सकते हो। हस्बैंड को टिफ़िन में भी इस तरह की पूड़ियाँ कभी बीच-बीच में डाल सकते हो। हमेशा रोटी पराठे खा के वो भी बोर हो जाते हैं, सिंपल पूड़ियाँ भी खा खा के हम कितनी बार बोर हो जाते हैं। तो इस तरह से आप थोड़ा पूड़ी बनाओगे थोड़ा डिफरेंट भी लगेगा और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप ज़रूर एक बार बना के देखें। अभी देखिए जो प्रोसेस हमारी पूड़ियाँ बनाने की है उसी तरह से हम oil लगा के इस सारे पूड़ियों को तल के रख लेंगे। मैं थोड़ा सा बेल के रख लेती हूँ जिससे कि पूड़ियाँ तलने में आसानी हो। आप देख सकते हो पूड़ियों का थिकनेस भी वही है जैसे हम नॉर्मल पूड़ी बनाते हैं इसी तरह से। बस इसमें जो हमने धनिया मसाले डाले हैं उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा और देखने में ये बहुत ही अच्छी लगती है। तो चले बातें करते करते हमारा ये पूड़ियाँ भी बेल के तैयार हो गई हैं। इतना पूड़ियाँ मैंने बन बेल के तैयार कर लिया है, अब तलते हैं। मैंने oil को अच्छे से गर्म कर लिया है और इसको मीडियम फ्लेम पे सारी पूड़ियाँ हम तल के निकालेंगे। आप इस तरह की पूड़ियाँ बना के आप, आप अपने हस्बैंड को टिफ़िन में भी डाल सकते हो। नॉर्मल रोटी पराठे और नॉर्मल पूड़ियाँ खा के वो भी बोर हो जाते हैं, तो कुछ डिफरेंट आप इस तरह से डाल सकते हो। या आपके घर में कोई गेस्ट आए और कुछ अलग टाइप की आपको कुछ बनाना है तो इस तरह के moong dal की पूरियाँ बनाएँ। इसके साथ आप आ, अगर अचार के साथ भी खाते हो तब भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। नहीं तो फिर आप अच्छे से इसके आलू की आलू की सब्जियाँ या आप कोई नॉर्मल सब्जी के साथ भी खाओगे तो उसके साथ भी ये बहुत अच्छी लगेगी। आपकी मर्जी है आप इसको किस तरह से खाएँ। गेस्ट भी आते हैं तो गेस्ट के भी आप सर्व कर सकते हो अच्छे से। और ये टिफ़िन के लिए तो बेस्ट है ही, बच्चों को इस तरह की टिफ़िन बहुत पसंद होती है। थोड़ा डिफरेंट और देखने में सुंदर लगे तो वो ऐसे ही अपने टिफ़िन को ख़त्म करके आ जाते हैं। तो देख सकते हैं इसी तरह से मैं सारी पूड़ियों को अच्छे से तल के निकाल ले रही हूँ। आप भी इस तरह से बना के अच्छे से तल लें और अपने मनपसंद सब्जी और के साथ सर्व करें। मैं इसको सर्व कर रही हूँ आलू की करारे भुजी के साथ, सैलड के साथ और मैंने वाइट बटाने के मटर की सब्जी बनाई है उसके साथ और खीर के साथ। देख सकते हो आप कितनी देखने में भी लाजवाब लग रही है और खाने में आप विश्वास करो बहुत ही टेस्टी रहती है। खाने में भी बहुत मज़ा आएगा आपको। आप कभी इस तरह से थोड़ा सा डिफरेंट पूरियाँ बना सकते हैं और खा सकते हैं। ये इस तरह से आप अगर गेस्ट को सामने थाली परोसोगे तो वो देख के ही खुश हो जाएँगे और आपकी तारीफ किए बिना नहीं रहेंगे। जितनी ये थाली देखने में सुंदर लग रही है, खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट है। तो आप भी इस तरह से मसाले वाली मूंग की पूड़ियाँ बनाएँ और टिफ़िन में बच्चों को, हस्बैंड को या गेस्ट को आने पे सर्व करें और एंजॉय करें ये moong dal की पूड़ियाँ। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my video.